नमस्कार, आप देख रहे हैं ABC INDIA, मैं Amit Bhobhia. दोस्तों, आज हम बात करेंगे elaichi की खेती के बारे में। सबसे पहले आपको बताऊंगा उगाने का सही समय क्या है, फिर हम बात करेंगे इसके बीज से पौधा कैसे तैयार करना है, फिर हम बात करेंगे कि इसके लिए सॉइल प्रिपरेशन कैसा करना है, और उसके बाद में हम बात करेंगे उगाने के तरीके के बारे में, और फिर आपको बताऊंगा कि सावधानियां क्या बरतनी है आपको, और अंत में बात करेंगे कुछ विशेष जानकारियों के बारे में। तो दोस्तों, इस वीडियो की शुरुआत करें इससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए और मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां पर जाइए, इंस्टाग्राम पर फॉलो कीजिए और आप भी जिस टॉपिक के बारे में वीडियो चाहते हैं मुझे मैसेज कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, बात करते हैं उगाने के सही समय के बारे में। उगाने का सही समय है मार्च के महीने से लेके जून के महीने तक, आप इसे कभी भी उगा सकते हैं। तो दोस्तों, बात करते हैं बीज से पौधा कैसे बनाएं। एक बात आपको बता दूं, जो इलायची आप रसोई के अंदर इस्तेमाल करते हैं कुछ ऐसी होती है, उस इलायची के अंदर जो बीज हैं उनसे पौधा नहीं बनने वाला, क्योंकि ये इमेच्योर होती हैं। जब ये कुछ ऐसी होती हैं तब इन्हें तोड़ लिया जाता है और उसके बाद इन्हें बड़े प्रोसेस से गुजारा जाता है, जिसके कारण इनके अंदर का जो सीड है वो जर्मिनेट नहीं होने की कंडीशन में आ जाता है। तो ये जर्मिनेट नहीं होंगी। पौधा जिससे उगेगा वो इलायची कुछ ऐसी होगी। ये पूरी ग्रीन इलायची होती है। ये कहाँ पे मिलेगी? ये जहाँ पर इलायची होती है साउथ, अ, साउथ इंडिया के अंदर, वहाँ पर क्या है, जब पौधों से इलायची तोड़ी जाती है तो लगभग इलायची तोड़ ली जाती है, लेकिन हर प्लांट के ऊपर 20-25 पीस कुछ छोड़ दिए जाते हैं। वो इसलिए छोड़ दिए जाते हैं ताकि भविष्य में उनसे बीज तैयार किया जाए। तो वो लंबे टाइम तक उसी प्लांट पे रहने के बाद कुछ ऐसे हो जाते हैं, अंदर का बीज पूरा मैच्योर हो जाता है, तब उससे पौधा निकाला जाता है। और पौधा कैसे निकलेगा? आपको साउथ से आप इनको बीज ही कहते हैं, इलायची का बीज मंगवा लीजिए तो इलायची ही आएगी पूरी, उसमें से आपको को, को, उसको खोल के फिर निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो ये बीज मंगा लीजिए, इलायची मंगा लीजिए, चार पाँच एक चार पाँच इलायची में दस पंद्रह पौधों का जुगाड़ हो जाएगा आपका। उससे क्या करना है, जो ये बीज अंदर से निकलते हैं कुछ ऐसे चिपचिपे होते हैं, इनको 24 घंटे पानी में भिगो दीजिए। उसके बाद सिरका लीजिए बीस एम एल, बीस एम एल सिरका थोड़ा सा गुनगुना पानी मिलाकर उसके अंदर भिगो दीजिए अगले 24 घंटे के लिए। और फिर एक कपड़ा लीजिए, कपड़े के ऊपर इन बीजों को छिड़क दीजिए और उस कपड़े को एक डब्बे में पैक करके, ट्रांसपेरेंट डब्बे में पैक करके और कहीं रख दीजिए। और 10 दिन के अंदर अंदर उसके अंदर से जो है वो जो अंकुरित हो जाएंगे, जैसे चने के अंदर से स्प्राउट निकलता है ना, वैसे उनके अंदर से भी निकल जाएगा। तो इस तरह इसका पौधा तैयार किया जाता है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं सॉइल प्रिपरेशन कैसे करें। सॉइल प्रिपरेशन के लिए आपको तीन चीज़ों का इस्तेमाल करना है।
तीस परसेंट बगीचे की मिट्टी, पचास परसेंट बर्मी कंपोज और उसी के साथ बीस परसेंट रेता आपको लेना है। सैंड होती है ना, जो बरेती नहीं, जो मिट्टी होती है, सूखी मिट्टी, वो आपको लेनी है और इनको मिक्स कर लेना है और यही आपकी पूरी अच्छी जो है सोइल तैयार हो जाती है। अब बात करते हैं दोस्तों उगाने के तरीके के बारे में। चाहे आप गमले में उगा रहे हैं, चाहे आप ज़मीन पर सीधा उगा रहे हैं, एक बात का ध्यान रहे, इसको ऐसे एरिया में उगाना है जहां पर सीधी धूप ना पड़ती हो, यानी कि पौधों के नीचे लगा दीजिए या फिर कहीं जहां पे जो है प्रॉपर धूप ना आती हो, सीधी धूप ना पड़ती हो, थोड़ी थोड़ी धूप आती हो, वहां पर इसे उगाना है। उगाना कैसे है, जो मिट्टी आपने तैयार की उसे मान लीजिए गमले में डाल दीजिए और उसके अंदर आप डेढ़ इंच गहरा ऐसे उंगली से छेद कीजिए और उसके अंदर जो स्प्राउट बना है ना आपका उस डिब्बे के अंदर, वो स्प्राउट इसके अंदर डाल दीजिए, ठीक है, ऊपर मिट्टी डाल दीजिए। इस तरह से एक गमले के अंदर सात आठ बीज डाल दीजिए। उनमें से अगर तीन चार बीज भी उग जाते हैं तो उनके नीचे फिर गांठें बन जाएंगी, जैसे अदरक के बनती है ना, साइडों में गांठें बन बन के नए पौधे निकलते रहते हैं। फिर एक बार सिलसिला शुरू होगा तो बहुत पौधे हो जाएंगे। अब बात करते हैं दोस्तों सावधानियों के बारे में। तो सावधानी ये है कि इसका पौधा उगाने के बाद तीन चार साल लग जाते हैं उसको, जब वो आपको इलायची देनी शुरू करता है। जड़ में जड़ में से एक डंठल निकलेगा, उसमें से इलायची लगेगी। तो एक बात का ध्यान रहे, अगर आप उत्तर भारत के हैं और आपके यहाँ वेदर कंडीशन इलायची के हिसाब से सही नहीं है तो आपको नहीं करनी इसकी खेती। लेकिन हाँ, घर पर खुद के खाने के लिए आप इसकी इलायची जो है वो उगा सकते हैं। आपके घर पे कोई बड़ा पेड़ है तो उसके नीचे थोड़ी जगह बनाइए और वहाँ पर एक दो पौधे लगा लीजिए, क्योंकि इतना बड़ा रिस्क हम नहीं ले सकते कि एक एकड़ में लगा के छोड़ दिया, तीन साल बाद पता चल रहा है कि वेदर कंडीशन फेवरेबल नहीं थी इसलिए फ्रूट ही नहीं मिला। क्योंकि इसका फ्रूट मिलता है वहां पर जहां पर एक तो जबरदस्त लगभग 4000 मिलीमीटर तक की बारिश होती है, और दूसरा जहां पर टेम्परेचर 10 डिग्री से नीचे नहीं जाता और 30 डिग्री से ऊपर नहीं जाता, ऐसे एरिया के अंदर इलायची होती है। ये नहीं कि अपने यहाँ पर ठंड पड़ती है तो एकदम भयानक ठंड है और गर्मी आती है तो भयानक गर्मी है, उस कंडीशन में इलायची नहीं होती। इलायची को बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी चाहिए, तो इसीलिए आप घर पर उगाना चाहते हैं तो उगा सकते हैं। तो दोस्तों विशेष जानकारी ये है कि आप लोगों के बार बार कमेंट आ रहे थे, बार बार मैसेज आ रहे थे, इसीलिए मैं इस खेती के बारे में बता रहा हूं, वरना मध्य भारत और उत्तर भारत वालों के लिए ये खेती बिल्कुल भी सही नहीं है, क्योंकि आप इसे उगा लोगे। हम हमने भी एक बार एक प्लांट घर पे लगाया था, काफ़ी बड़ा हो गया था, लेकिन उसके फूल भी लगते थे, और नीचे डंठल निकला है, थोड़ा सा फूल लग रहा है और वो जल जाते थे, क्योंकि अपने यहाँ पर वेदर कंडीशन उसके अनुकूल है ही नहीं, तो अपने यहाँ पर ये नहीं हो सकता। इसीलिए घर पर अगर लगाना चाहते हैं, मतलब थोड़ी बहुत इलायची हो जाए घर के लिए तो ठीक है, हम उसको वेदर कंडीशन दे सकते हैं। जैसे मॉइस्चर ह्यूमिडिटी बढ़ानी है तो वहाँ पर प्लांट के आसपास कुछ पत्थर रख के उनको गीला करते रहेंगे, थोड़ी ह्यूमिडिटी मिल जाएगी, ये चीज़ें कर सकते हैं। लेकिन बड़े स्तर पर अगर आप इसकी खेती करना चाहते हैं तो बिल्कुल भी इसकी खेती करने लायक नहीं है।
खैर दोस्तों, ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और हाँ, हमारे खेत से हमने झींगा निकाला था, उसकी वीडियो आपको यहाँ पे दिखाई दे रही होगी, वो ज़रूर देखिएगा। और उसके बाद आप हमारी झींगा की जो पूरी सीरीज़ है वो भी देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। देखते रहिए ABC INDIA.